हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में जो आपका CRPF head constable minister SI का जो आपका एग्जाम होने वाला है 22 फरवरी से 28 फरवरी के बीच में, एग्ज़ाम जो है आप लोगों के मार्च में भी होंगे, बिल्कुल क्लियर है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका एग्ज़ाम मार्च में भी लगा हुआ है। तो रीजनिंग के कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और जिन बच्चों का आगे आने वाली शिफ्टों में एग्ज़ाम है तो उन बच्चों के लिए आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास रहने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग रीजनिंग का एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। इस प्रैक्टिस सेट में आपको पता चल जाएगा कि आपके CRPF head constable minister SI steno के एग्जाम में किस टाइप के रीजनिंग के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें।
यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क। तो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है कि जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगता है वही तरीका हम लोग क्या करते हैं, आगे अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले कैट से डी डी बाई बनाने का तरीका ढूंढते हैं, जो तरीका इसमें लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो लिख लेते हैं कैट। अब इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। सी का कोड होता है तीन, ए का कोड होता है एक और टी का कोड होता है ट्वेंटी, बीस। इससे आपको क्या बनाना है, डी डी बाई। अब देखिए डी का कोड होता है चार, फिर डी का कोड होता है चार और बाई का होता है पच्चीस। अब देखिए तीन से चार बनने में क्या हुआ, एक जुड़ा, एक से चार बनने में तीन जुड़ा और बीस से पच्चीस बनने में पाँच जुड़ा। कितना जुड़ा गाइस, पाँच। मतलब एक तीन पाँच, इतना जोड़ना है आपको बिग के अल्फ़ाबेट कोड में। तो बिग के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं और इनके कोड भी लिखते हैं। बी का कोड होता है दो, आई का होता है नौ, जी का होता है सात। पहले कितना जुड़ेगा, पहले जुड़ेगा एक, तो तीन आ गया। फिर जुड़ेगा दूसरे में कितना जुड़ेगा, तीन, नौ में तीन जोड़ा तो आपका बारह आ गया। अब कितना जुड़ेगा साथ में, पाँच जुड़ेगा, तो आपका कितना आ गया, बारह। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, C L L. Option A is right answer. Question है, देखिए लॉजिक का संबंध है इससे। तो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले लॉजिक के अल्फ़ाबेट उठा के जो बना है उसका तरीका निकालते हैं और वही तरीका सेम टू सेम क्लर्क के प्रत्येक अल्फ़ाबेट कोड में करेंगे, तो कर लेते हैं। सबसे पहले लॉजिक के सारे अल्फ़ाबेट लिखते हैं, L O G I C. L का कोड कितना होता है, बारह, ओ का होता है पंद्रह, जी का होता है सात, आई का होता है नौ, और सी का होता है थ्री। इससे आपका क्या बन रहा है? बी बन रहा है, एच बन रहा है, फिर एफ एन के ये बन रहा है। तो हम लोग तरीका जान लेते हैं सबसे पहले। सबसे पहले बी का कोड होता है दो, एच का होता है आठ, एफ का होता है छः, एन का होता है चौदह, के का होता है ग्यारह। अब हम लोग पहले से लास्ट वाला बनाते हैं। बारह से ग्यारह बनाया तो क्या हुआ? एक एक घटा। अब देखिए दूसरे से लास्ट से दूसरा बनाते हैं। पंद्रह से चौदह बनाया तो क्या हुआ? एक घटा। अब देखिए जी से हम लोग एफ बनाते हैं, मतलब सात से छः बनाया तो भी एक घटा। अब आई से आठ बनाया मतलब नौ से आठ बनाया तो भी एक घटा। और फिर सी से बी मतलब तीन से दो बनाया तो भी एक घटा। मतलब लॉजिक के प्रत्येक अल्फ़ाबेट कोड में एक एक घटाए और पहले से लास्ट वाला बनाया, मतलब पलट के सारे अल्फ़ाबेट जो बने हुए हैं। तो यही तरीका हम लोग सेम टू सेम क्लर्क के लिए लगाएंगे। तो सबसे पहले क्लर्क के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। क्लर्क के सारे alphabet C L E R K. तो पीछे हम लोगों ने क्या किया था, सभी में एक एक घटाया था। और अब देखिए, अब सी का कोड कितना होता है? तीन होता है। एल का होता है बारह, ई का कोड होता है पाँच, आर का होता है अट्ठारह, के का होता है ग्यारह। अब देखिए तीन में एक घटाएंगे तो ये आपका लास्ट वाला अल्फ़ाबेट बनेगा ये, क्योंकि पहले पहला वाला जो होगा लास्ट वाला लास्ट में चला जाएगा और लास्ट वाला पहले पे आ जाएगा। तो सभी में एक एक घटा दो, पहले एक एक सभी में घटा दो। तो हम लोग लास्ट से जो लास्ट वाला होगा वो पहले पे आ जाएगा। तो ग्यारह में से एक घटाए तो आपका दस आ गया पहले नंबर पर, फिर अठारह में से एक घटाया तो आपका सत्रह आ गया, पाँच में से एक घटाया तो आपका चार आ गया, बारह में से एक घटाया तो आपका ग्यारह आ गया, तीन में से एक घटाया तो आपका दो आ गया। अब इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। दस होता है जे का, सत्रह क्यू का, चार होता है डी का, ग्यारह होता है के का, दो होता है बी का। तो आपका आंसर क्या हो गया? Option D, J Q D J Q D K B. अगला देखिए क्वेश्चन है, यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क। तो मैंने आपको बताया इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो देखिए पतला का पतला का जो विलोम शब्द होता है वो होता है मोटा, तो बौना का क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, लंबा। अब देखिए, अब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। देखिए भूख को ख़त्म करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, भोजन को खाते हैं, और रोग को ख़त्म करने के लिए हम क्या खाते हैं, दवा। Option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन है, 624 का संबंध है 426 से, तो 745 का निकालना है। तो सबसे पहले 624 से क्या बना लें, 426। ये बनाने का तरीका ढूंढ लेते हैं। तो देखिए 6 से 4 बना तो आपका क्या हुआ, दो घटा, दो से दो बना तो आपका इसमें कुछ नहीं हुआ, चार से छः बना तो आपका दो जुड़ा इसमें। यही तरीका 745 के लिए लगाएंगे, तो 745 लिख लिया। पहले डिजिट में क्या होगा, दो घटेगा तो आपका आ जाएगा पाँच, और बीच वाला सेम रहेगा आपका, और पाँच में आप लास्ट वाले में क्या होगा, दो जुड़ेगा तो सात हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पाँच सौ सैंतालीस।
Option C is right answer. देखिए अगला क्वेश्चन जो है आपको विषम अक्षर अथवा संख्या को चुनना, जैसे कि नाइन्टी वन है। विषम क्या होता है कि चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, इसमें से जो तीन ऑप्शन होते हैं वो होते हैं आपके समान, और जो एक ऑप्शन बचता है वो अन्य तीनों से क्या हो जाता है, भिन्न हो जाता है, अलग हो जाता है, असंगत हो जाता है, विषम हो जाता है। ये सभी नाम होते हैं। तो नाइन्टी वन में आपका विषम कौन सा होगा? देखिए पृथ्वी जो है ये आपका क्या है, प्लेनेट। बुध ग्रह है, ये भी ग्रह है, प्लेनेट है। बृहस्पति भी है, लेकिन चंद्रमा जो है आपका सैटेलाइट है। तो सैटेलाइट मतलब उपग्रह पृथ्वी का। तो आपका विषम कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी। अब देखिए बानवे में विषम कौन सा होगा? सेब जो होता है एक फल है आपका, आम जो है ये भी आपका एक फल है, नारंगी है वो भी आपका एक फल है, लेकिन आलू जो है एक आपकी क्या है, सब्जी। तो विषम कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी। अब देखिए आपको 93 में विषम बताना कौन सा है। देखिए 11 जो है ये आपकी क्या है, एक अभाज्य संख्या। 13 जो है ये भी आपकी क्या है, एक अभाज्य संख्या। 17 जो है ये भी आपकी क्या है, एक अभाज्य संख्या। लेकिन 15 जो है ये आपकी अभाज्य संख्या नहीं है, तो विषम आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, तो कैसे करेंगे, यहाँ पर आने वाले अल्फ़ाबेट कौन से होंगे? तो हम लोग क्या करते हैं, सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। सी से बनाते हैं सबसे पहले एफ, सी का कोड होता है तीन, एफ का होता है छः, तीन से छः बनने में क्या हुआ, तीन जोड़ा। फिर एफ से बनाते हैं आई, आई का कोड होता है नौ, छः से नौ बनाया तो आपका तीन जोड़ा। सभी में तीन तीन जुड़ रहा तो आगे भी तीन जोड़ेगा, तो नौ में तीन जोड़ेंगे तो आपका बारह, बारह किसका होता है, एल का। तो पहला अल्फ़ाबेट आपको क्या मिल गया, एल। ऑप्शन ए में पहला अल्फ़ाबेट एल आ रहा है, नहीं आ रहा तो ये कट। ऑप्शन बी में आ रहा पहला अल्फ़ाबेट एल, नहीं आ रहा तो ये भी कट। लेकिन ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में पहला अल्फ़ाबेट जो है वो एल आ रहा है, तो ऑप्शन सी या ऑप्शन डी में से आपका एक आंसर हो सकता है। तो देखिए अब हम लोग क्या करते हैं, सभी के बीच वाले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। ए से बनाते हैं डी, ए का कोड होता है एक, डी का होता है चार, तो एक से चार बनने में क्या हुआ, तीन जोड़ा। अब डी से बनाते हैं जी, जी का होता है सात, तो इसमें भी देखिए चार से सात बनने में तीन जोड़ा, तो आगे भी तीन जोड़ेगा तो सात में तीन जोड़ेंगे दस, दस किसका होता है, जे का। अब दो अल्फ़ाबेट एल और जे मिल गए, तो ऑप्शन सी में दो अल्फ़ाबेट एल और जे आ रहा है, नहीं आ रहा है तो ये भी कट, तीन ऑप्शन कट गए तो एक बचा आपका। तो ऑप्शन डी में देखिए एल जे आ रहा है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं। अगला देखिए क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो क्या आएंगे अल्फ़ाबेट, तो सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। बी से बनाते हैं के, बी का कोड होता है दो, के का होता है ग्यारह, तो दो से ग्यारह बनने में नौ जुड़ा। अब के से बनाते हैं टी, टी का होता है बीस, तो ग्यारह से बीस बनने में क्या हुआ, नौ जुड़ा। पीछे सभी में नौ नौ जुड़ा है तो आगे भी नौ जुड़ेगा, तो बीस में नौ जोड़ेंगे तो छब्बीस तक तो जाएगा, फिर स्टार्टिंग से स्टार्ट हो जाएगा, तीन पे आ जाएगा। तीन किसका होता है, सी का, तो पहला अल्फ़ाबेट हमें क्या मिल गया, सी। तो ऑप्शन ए में पहला अल्फ़ाबेट सी है, नहीं है तो ये कट। ऑप्शन सी में पहला अल्फ़ाबेट सी है, नहीं है ये भी कट।
ऑप्शन डी में पहला अल्फ़ाबेट सी है, नहीं है, ये भी कट। तीन ऑप्शन कट गए, एक बचा, यही आपका आंसर हो गया। आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं। और इसमें देखिए पहला अल्फ़ाबेट सी भी मिल रहा है तो option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन मार्क आपका लगा हुआ है नाइन्टी सेवन में, यहाँ पर। यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा? तो सबसे पहले एक से दो बनाया तो इसमें देखिए दो का मल्टीप्लाई, दो से छः बनाया, तीन का मल्टीप्लाई, छः से चौबीस बनाया, चार का मल्टीप्लाई। तो दो का मल्टीप्लाई हुआ, फिर तीन का, फिर चार का, आगे किसका होगा? पाँच का। तो चौबीस में पाँच का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, पाँच चक्कू बीस, हासिल लगा दो, पाँच दूनी दस और एक सौ बीस। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option C. अगला देखिए क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, क्या आएगा? तो सबसे पहले दो से पंद्रह बनाते हैं। देखिए गाइस, सबसे पहले दो से पंद्रह बनाया तो दो में हम लोगों ने तेरह जोड़ा तो पंद्रह पहुँच गए। और अगर पंद्रह तेरह जोड़ा और ये क्या कर देंगे, एक का मल्टीप्लाई, कोई फ़र्क पड़ रहा है? नहीं पड़ेगा। तो दो में तेरह जोड़ा पंद्रह और पंद्रह में एक का मल्टीप्लाई तो आपका एक आ गया। अब पंद्रह से इकतालीस बनाना है तो अब पंद्रह में कितना जोड़ना पड़ेगा? पंद्रह में देखिए पीछे हम लोगों ने तेरह जोड़ा था, तो तेरह जोड़ा था तो पंद्रह में भी हम लोग तेरह जोड़ देंगे। और तेरह जोड़ने के बाद कितना आएगा? पंद्रह में तेरह जोड़ा अट्ठाईस। और इसमें हम लोग क्या करते हैं, दो का मल्टीप्लाई, क्या करते हैं, दो का मल्टीप्लाई। तो देखिए सबसे पहले पंद्रह में तेरह जोड़ा और दो का मल्टीप्लाई, तो ये क्या हो जाएगा, पंद्रह प्लस, सबसे पहले बॉडमास रूल अप्लाई करेंगे तो इसमें देखिए तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस और पंद्रह कितना होता है, तो ये होता है इकतालीस। अब देखिए इकतालीस से अस्सी बनाना है तो इकतालीस में क्या करेंगे, तेरह तो जोड़ना ही जोड़ना है, दो तक मल्टीप्लाई हो चुका है तो इसमें तीन का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इकतालीस प्लस तेरह तीन उनतालीस, तो कितना आ गया अस्सी। अब देखिए अस्सी में क्या करने पड़ेगा, यही तरीका लगाएंगे, तेरह तो जोड़ना ही पड़ेगा। अब इसमें तीन के बाद कितने का मल्टीप्लाई होगा, चार का, तो अस्सी प्लस तेरह चक्कू बावन, कितना आंसर आ जाएगा आपका, एक सौ बत्तीस। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन है देखिए मिसिंग नंबर का, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो हम लोग एक एक पंक्ति को लेकर सॉल्व करेंगे, पहली पंक्ति को, फिर दूसरी पंक्ति को, लास्ट में तीसरी पंक्ति को। और पहले दूसरी पंक्ति में बीच वाला नंबर बीस और पैंतीस को निकालने का तरीका ढूंढेंगे और वही तरीका तीसरी पंक्ति में लगा देंगे। तो पहली पंक्ति में हमें बीस लाना है। अब देखिए बीस के अगल बगल कौन से नंबर हैं, अट्ठाईस और सात, तो अट्ठाईस में हम लोग सात का डिवाइड कर देंगे तो सात चौक अट्ठाईस, और इसमें पाँच का मल्टीप्लाई जिससे कि बीस मिल जाए तो आपका आ गया बीस। अब दूसरी पंक्ति में देखिए पैंतीस लाना है, पैंतीस के अगल बगल नंबर कौन से हैं, चौरासी और बारह, तो चौरासी में बारह का मल्टीप्लाई बाछंग बहत्तर बासठ चौरासी, ओके सात आ गया। ऊपर हम लोगों ने पाँच का मल्टीप्लाई किया था तो इसमें भी पाँच का मल्टीप्लाई, तो सात पाना पैंतीस मिल गया। यही सेम टू सेम तरीका हम लोग तीसरी पंक्ति में लगाएंगे। क्वेश्चन मार्क लाना है तो पैंतालीस में नौ का सबसे पहले डिवाइड करेंगे तो नौ पना पैंतालीस और पाँच का इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि ऊपर भी हुआ है, तो आपका कितना आ जाएगा पच्चीस। Option D is right answer.
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत ही सिंपल सा है। कमल जो है उत्तर की ओर 20 मीटर जाता है। देखिए मान लेते हैं स्टार्टिंग पॉइंट आपका ये है, उत्तर दिशा होती है ऊपर की तरफ, तो उत्तर की तरफ कितना गया 20 मीटर। इसके बाद भाई दाईं ओर मुड़ जाता है और 30 मीटर जाता है, तो दाएं आपका किधर हो जाएगा, इधर की तरफ, कितना जाता है 30 मीटर। तब भाई दाईं ओर मुड़ जाता है और 35 मीटर जाता है, तो दाईं अब आप किस कहाँ हो जाएगा, नीचे की तरफ, कितना जाता है 35 मीटर। तब वह बाईं ओर मुड़ जाता है और 15 मीटर जाता है, तो यहाँ पर अपने आप को खड़ा करके देख लीजिएगा, तो बायां आपका कौन सा हो जाएगा, इधर की तरफ, कितना जाता है 15 मीटर। तब वह पुनः बाईं ओर मुड़ जाता है और 15 मीटर जाता है, तो बायां आपका यहाँ से क्या होगा, ऊपर की तरफ, कितना जाता है 15 मीटर। बताएं कि वह अभी अपने आरंभिक स्थान से किस दिशा में और कितनी दूरी पर है, तो ये तो बताना ही है। कलर को थोड़ा सा चेंज करते हैं। देखिए गाइस, आपकी स्टार्टिंग में ये उत्तर की ओर जा रहा था, ये दूरी थी आपकी 20 मीटर। कलर को और थोड़ा सा चेंज करते हैं जिससे कि आपको समझ में आ जाए। ये आपकी दूरी थी 20 मीटर। तो अगर हम लोग ये पॉइंट जो है यहाँ से यहाँ तक मिला दें तो ये जो दूरी जो 20 है, तो ये भी दूरी कितनी हो जाएगी, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी, तो ये हो जाएगी 20। ओके, और टोटल दूरी जो ऊपर से नीचे तक की है ये है आपकी 35। तो अब नीचे वाली ये जो दूरी बची हुई है छोटी सी, कलर को फिर से चेंज करते हैं, ये वाली दूरी बची हुई है ये ये कितनी होगी, तो 35 में से 20 जाएगा तो आपका कितना बचेगा, 15। तो ये दूरी बराबर हो गई और इधर वाली 15 दूरी बराबर हो गई, सेम हो गई। अब देखिए ऊपर जो दूरी ये 30 है तो ये भी दूरी क्या हो जाएगी, 30 हो जाएगी, सेम टू सेम। अब हमें स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट तक की दूरी बतानी है और दिशा भी बतानी है। चूँकि ये ऊपर की तरफ जा रहा है तो दिशा तो आपकी क्या हो गई, दिशा आपकी क्या हो गई। सबसे पहले दूरी को काउंट करते हैं। दूरी देखिए नीचे वाली ये 15 है तो ये भी देखिए 15 हो जाएगी, तो 15 प्लस 15, सॉरी ये 30 है और 15 ये है, तो 30 प्लस 15 कितना हो जाएगा, 45 मीटर। 45 मीटर ये हो जाएगा आपका आंसर। और दिशा आपकी इधर इधर जा रही है, इधर की तरफ, इधर ऐसे जा रही है, तो कौन सी हो जाएगी दिशा, पूरब की ओर। तो 45 मीटर पूरब आपका आंसर हो जाएगा। तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन है, पी दर्शाता है भाग को, तो लिख लेते हैं। पी जो दर्शाता है भाग को, क्यू दर्शाता है गुणा को, आर दर्शाता है प्लस को और एस दर्शाता है माइनस को। तो एक इक्वेशन दिया हुआ है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो लिख लेते हैं अट्ठारह क्यू, क्यू का मतलब ऊपर क्या है मल्टीप्लाई, तो अठारह मल्टीप्लाई बारह, और बारह के बाद है पी, पी का मतलब क्या है भाग, तो भाग लगा दिया। फिर चार आर, आर का मतलब है प्लस, फिर फाइव एस, एस का मतलब क्या है? माइनस, तो सिक्स हो जाएगा। अब इसमें हम लोग बॉडमास रूल अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले भाग वाला सॉल्व करेंगे तो बारह में चार का डिवाइड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा? अठारह इंटू चार तीनों बारह, तीन बार जाए कटेगा, प्लस पाँच माइनस छः। अब बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग मल्टीप्लाई सॉल्व करेंगे तो अठारह तीन चौवन प्लस पाँच माइनस छः, तो आपका आ जाएगा उनसठ माइनस छः, उनसठ माइनस छः मतलब आपका आंसर आ जाएगा तिरपन। Option B is right answer. Next श्रेणी में अगला भिन्न कौन सा आएगा? तो आपके ये फ्रैक्शन दिए हुए हैं, तो सबसे पहले फ्रैक्शन के हम लोग अंश वाले नंबर देख लेते हैं। देखिए एक से तीन बनाया तो क्या हुआ? दो जोड़ा। तीन से पाँच बनाया तो भी आपका दो जोड़ा, पाँच से सात बनाया तो भी दो दो जोड़ा। तो सभी में दो दो जुड़े तो आगे भी दो जुड़ेगा, तो साथ में दो जोड़ेंगे तो आपका अंश वाला नंबर आ जाएगा नौ। अब हर वाला देख लेते हैं, दो से चार बनाया तो दो जोड़ा, चार से आठ बनाया दो जोड़ा। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, दो से चार बनाए तो दो का मल्टीप्लाई और चार से आठ बनाए दो का मल्टीप्लाई, ये हुआ आपका इसमें। आठ से सोलह बनाया तो दो का मल्टीप्लाई, तो आगे भी दो का मल्टीप्लाई होगा तो सोलह में दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो बत्तीस, तो आपका आंसर आ जाएगा नौ बटे बत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा? सबसे पहले नौ से अस्सी बनाते हैं, तो नौ से अस्सी बनाने के लिए क्या करेंगे, नौ का स्क्वायर कर दें और एक हटा दें तो इक्यासी माइनस एक मतलब अस्सी। यही तरीका सौ के लिए लगाएंगे तो सौ का स्क्वायर करेंगे हम लोग तो कितना आ जाएगा दस हज़ार, और एक घटा देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। Option D is right answer. अगला क्वेश्चन है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में टुगेदर को इससे लिखा जाता है तो उसी भाषा में पैरोल को कैसे लिखा जाएगा? तो सबसे पहले टुगेदर के लिए देख लेते हैं, टुगेदर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, T O G E T H E R. T का कोड कितना होता है? ट्वेंटी मतलब बीस। ओ का कोड कितना होता है? पंद्रह। जी का होता है सात, ई का होता है पाँच, फिर टी का होता है बीस, एच का होता है आठ, ई का होता है पाँच, आर का होता है अट्ठारह। अब इससे आपका क्या बन रहा है? इससे आपका बन रहा है आर क्यू ई फिर जी फिर आर जे सी टी। अब इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं, आर का होता है अट्ठारह, क्यू का होता है सत्रह, ई का होता है पाँच, जी का कोड होता है सात, आर का होता है अट्ठारह, जे का होता है दस, सी का होता है थ्री और टी का होता है बीस।
अब इसको देख लेते हैं इसमें क्या तरीका लगा। देखिए बीस से अट्ठारह बनाया, पहला अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं, पहला नंबर भी देख लेते हैं, बीस से अट्ठारह बनाया तो दो घटा, अगला, अब अगले की बारी है पंद्रह से सत्रह बनाया तो दो जुड़ा, सात से पाँच बनाया दो घटा, पाँच से सात बनाया तो दो जुड़ा, बीस से अट्ठारह बनाया तो आपका दो घटा, आठ से दस बनाया तो दो जुड़ा, पाँच से तीन बनाया, पाँच से तीन बनाया तो दो घटा, अठारह से बीस बनाया तो आपका दो जुड़ा। तो इसमें एक सीरीज़ चल रही है, पहले दो घटा, फिर दो जोड़ा, फिर दो घटा, फिर दो जोड़ा, मतलब घट जो पहले जो पहले दो घटेगा उसके बाद दो जोड़ेगा। यही तरीका हम लोग पैरोल के लिए लगाएंगे प्रत्येक अल्फ़ाबेट कोड में। अब पैरोल के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, P A R O L E. अब इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। पी का होता है सोलह, ए का कोड होता है एक, आर का होता है अट्ठारह, ओ का होता है पंद्रह, एल का होता है बारह, ई का होता है पाँच। सबसे पहले क्या हुआ था, दो घटा था, तो सोलह में से दो घटाएंगे तो आपका चौदह आ जाएगा। फिर उसके बाद दो जोड़ा था, एक में दो जोड़ेंगे तो तीन आ जाएगा। फिर दो घटा था तो अठारह में दो घटाएंगे तो आपका आ जाएगा सोलह। फिर दो जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा सत्रह। फिर दो घटाएंगे तो आपका आ जाएगा दस। फिर दो जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा सात। अब इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। चौदह किसका होता है, एन का। तीन किसका होता है, सी का। सोलह किसका होता है, पी का। सत्रह होता है क्यू का। दस होता है जे का और सात होता है जी का। तो ये जो अल्फ़ाबेट रिसीव हुए यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं, तो देखिए गाइज ये जो ऑप्शन में आ रहे हैं मिला सकते हैं आप N C P, N C P किस में आ रहा है, ऑप्शन ए में, N C P Q J G, Q J G, तो option A is right answer. अगला है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में सात सौ तैंतालीस का अर्थ है मैंगोज आर गुड, छः सौ सत्तावन का अर्थ है ईट गुड फूड, नौ सौ चौंतीस का अर्थ है मैंगोज आर राइप, तो इस भाषा में राइप के लिए कौन सा अंक प्रयुक्त हुआ है? देखिए मैंगोज आर राइप, राइप आपका इसमें आ रहा है। अगर हमें मैंगोज और आर के कोड पता चल जाएं तो हम राइप का कोड बता सकते हैं। ओके गाइस, तो सबसे पहले मैंगोज देख ले, देख लेते हैं। मैंगोज देखिए ऊपर भी आ रहा है कॉमन और नीचे भी आ रहा है, तो मैंगोज तो कॉमन मिल गया, लेकिन उनके अंक में क्या-क्या कॉमन है ये भी देख लेते हैं। तो इनके अंक में आपका कॉमन जो हो जाएगा वो चार हो जाएगा, चार और तीन। तो मैंगोज़ का कोड जो है वो चार अथवा तीन हो सकता है। तो दो अंक आपके निकल गए चौंतीस, नौ सौ चौंतीस में से, तो एक अंक बचा तो वो किसका हो जाएगा, राइप का। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, आर का कोड पहले देख लो। आर देखिए ऊपर भी कॉमन है और नीचे भी कॉमन है, और उनके अंक में हमें क्या क्या कॉमन मिल रहा है, चार और तीन, चार और तीन।
तो राइप आर का कोड भी क्या हो सकता है? चार अथवा तीन। तो दो अंक निकल गए तो एक बचा, तो राइप का कोड क्या हो जाएगा? नौ। तो option A is right answer. अगला है निम्नलिखित आकृतियों में से कौन सी मेजों, कुर्सियों, फर्नीचर के बीच के संबंध को दर्शाती है? तो ऑप्शन बी। देखिए बड़ा वाला सर्किल हो जाएगा फर्नीचर, और फर्नीचर में क्या क्या आ जाएगा? एक तो छोटा वाला मेज आ जाएगा, दूसरा वाला क्या आ जाएगा? कुर्सियाँ, क्योंकि मेज और कुर्सियाँ अलग अलग होती हैं तो इसलिए दो सर्किल आपके अलग अलग हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं। और बड़ा वाला जो है सर्किल वो फर्नीचर में आ जाता, क्योंकि कुर्सियाँ जो और मेजें जो होती हैं वो फर्नीचर के अंतर्गत ही आती हैं, इसलिए बड़े सर्किल के अंदर ये दोनों गोले हैं। वेन डायग्राम बनाया आपका ऐसा, तो option B is right answer. अगला क्वेश्चन है, ए ई से तेज दौड़ता है, मतलब A is greater than E, किंतु डी जितना तेज नहीं। कौन? ए जो है वो ई से तो तेज दौड़ता है लेकिन डी से नहीं, तो डी इज ग्रेटर देन क्या होगा? ई, ए होगा। तो डी जो होगा वो सबसे तेज दौड़ता होगा ए और ई से। आगे कहता है डी जो है सी से तेज दौड़ता है, डी जो है वो किससे तेज दौड़ता है? सी से तेज दौड़ता है। तो नेक्स्ट कंडीशन में क्या हो जाएगा? D is greater than C, किंतु बी जितना नहीं होगा, तेज नहीं, तो आगे क्या हो जाएगा? B is greater than D, ये हो जाएगा आपका। तो इससे हम लोग पूरा अगर फिगर बनाए तो ये हो जाएगा B is greater than D is greater than C is greater than A is greater than E. जो लास्ट वाला होगा वो सबसे कम तेज दौड़ता होगा, तो सबसे तेज आपका कौन सा है? वी। तो option B is right answer. Okay guys, तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.